राधा यानी प्रेम की देवी, श्री कृष्ण की मुख्य संगिनी, अहीर गोपिका राधिका। तो आखिर कौन थी राधा रानी? राधा अथवा राधिका हिंदू धर्म की प्रमुख देवी हैं। वह कृष्ण की प्रेमिका और संगिनी के रूप में चित्रित की जाती हैं। इस प्रकार उन्हें Radha Krishna के रूप में पूजा जाता है। उनके ऊपर कई काव्य रचना की गई है और रास लीला उन्हीं की शक्ति और रूप का वर्णन करती है। वैष्णव संप्रदाय में राधा को भगवान कृष्ण की शक्ति स्वरूपा भी माना जाता है, जो स्त्री रूप में प्रभु के लीलाओं में प्रकट होती हैं। गोपाल सहस्रनाम के 19वें श्लोक में वर्णित है कि महादेव जी द्वारा जगत देवी पार्वती जी को बताया गया है कि एक ही शक्ति के दो रूप है, राधा और माधव श्री कृष्ण, तथा ये रहस्य स्वयं श्री कृष्ण द्वारा राधा रानी को बताया गया है। अर्थात राधा ही कृष्ण हैं और कृष्ण ही राधा हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार उत्तर प्रदेश राज्य के मथुरा जिले के गोकुल महावन कस्बे के निकट रावल गांव में मुखिया वृषभानु गोप एवं कीर्ति की पुत्री के रूप में राधा रानी का प्राकट्य जन्म हुआ। राधा रानी के जन्म के बारे में यह कहा जाता है कि राधा जी माता के पेट से पैदा नहीं हुई थी, उनकी माता ने अपने गर्भ को धारण कर रखा था। उन्होंने योग माया की प्रेरणा से वायु को ही जन्म दिया, परंतु वहां स्वेच्छा से श्री राधा प्रकट हो गई। श्री राधा रानी जी निकुंज प्रदेश के एक सुंदर मंदिर में अवतीर्ण हुई। उस समय भाद्रपद का महीना था, शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि, अनुराधा नक्षत्र, मध्याह्न काल 12 बजे और सोमवार का दिन था। इनके जन्म के साथ ही इस दिन को राधा अष्टमी के रूप में मनाया जाने लगा। राधा रानी जी श्री कृष्ण जी से 11 माह बड़ी थीं, लेकिन श्री वृषभानु जी और कीर्ति देवी को ये बात जल्द ही पता चल गई कि श्री किशोरी जी ने अपने प्राकट्य से ही अपनी आंखें नहीं खोली है। इस बात से उनके माता-पिता बहुत दुखी रहते थे। कुछ समय पश्चात जब नंद महाराज की पत्नी यशोदा जी गोकुल से अपने लाडले के साथ वृषभानु जी के घर आती है, तब वृषभानु जी और कीर्ति जी उनका स्वागत करती है। यशोदा जी कान्हा को गोद में लिए राधा जी के पास आती है। जैसे ही श्री कृष्ण और राधा आमने सामने आते हैं, तब राधा जी पहली बार अपनी आंखें खोलती है। अपने प्राण प्रिय श्री कृष्ण को देखने के लिए वे एक टक कृष्ण जी को देखती है। अपनी प्राण प्रिय को अपने सामने एक सुंदर सी बालिका के रूप में देखकर कृष्ण जी स्वयं बहुत आनंदित होते हैं।
जिनके दर्शन बड़े बड़े देवताओं के लिए भी दुर्लभ है। तत्वज्ञ मनुष्य सैकड़ों जन्मों तक तप करने पर भी जिनकी झांकी नहीं पाते, वे ही श्री राधिका जी जब वृषभानु के यहाँ साकार रूप से प्रकट हुई। श्री राधा प्रेम, भक्ति और करुणा की देवी पंच प्रकृति और देवी लक्ष्मी की अवतार Radha Krishna अन्य नाम कृष्ण प्रिया, वृषभानुली, राधिका, किशोरी, माधवी, केशवी, श्रीजी, राधा रानी संबंध देवी महालक्ष्मी की अवतार श्री कृष्ण की ह्लादिनी शक्ति निवासस्थान गोलोक, वृंदावन, बरसाना, वैकुंठ। मंत्र वृषभानुजाय विद्महे कृष्ण प्रियाय धीमहि तन्नो राधा प्रचोदयात्। अस्त्र और सवारी कमल, कमल और सिंहासन जीवन साथी श्री कृष्ण माता पिता वृषभानु पिता कीर्ति देवी माँ शास्त्र पद्म पुराण ब्रह्म वैवर्त पुराण स्कंद पुराण मत्स्य पुराण गीत गोविंद गर्ग संहिता शिव पुराण लिंग पुराण वाराह पुराण नारद पुराण त्योहार राधाष्टमी जन्माष्टमी होली गोपाष्टमी कार्तिक पूर्णिमा फुलेरा दूज Radha Krishna विवाह दिवस लठमार होली। अधिकतर लोग जो कृष्ण की राधा के बारे में बातें करते हैं, Radha Krishna के प्रेम की चर्चा किया करते हैं। Radha Krishna को मन धन से प्रेमी रूप में पूजन करती थी और श्री कृष्ण भी अपनी बांसुरी को और राधा को अधिकाधिक प्रेम करते थे, जिनके प्रेम जोड़ी आज के नवयुगलों को उत्साहित करते हैं और राधा और कृष्ण के प्रेम गाथा से प्रेम में समर्पित होने की प्रेरणा प्रदान करते हैं।